हेलो दोस्तों मैं हूँ आपकी दोस्तों हूस भाकिश्री इंबिस्तिन नियूस के बॉलीफुड कॉसिते आप सभी का स्वागत है आए देखते हैं फिल्म जगास की कुछ होट कपी सिंगर अधना स्वामी का नया सौंग तू याद आया लौज हुआ है बैलेंटाइन स्वामी को अभी कुछ ही दिन पाकी है और इस मोकी पर रोमैंटी स्वामी का गाना तू याद आया एक परफिक रोमैंटी गाना है जिससे भूशन कुमार और अधना स्वामी ने लौज किया है इस गाने के विडियो में खुद अर्णान स्वामी तो फीचर है लेकिन उनका साथ देरी है अक्ट्रिस अथा शर्मा अर्णान स्वामी जी ने हाले में परदमश्री से नवासा गया है ये गाना उनके एक लंबे समय के बात कम्बाक है जिसे हाले में अर्णान ने बिग बॉस में भी दिखा करा है इस मौकी पर अर्णान ने लोगों के काफी सवालों की चवाब दिये फिर चाहे वो बात उनको परदमश्री मिलने पर सवार हो या फिर उनके लंबे समय तक काम ना करने पर हो दोस्ती और मिलना जुलना तो हमेशा से था हम अकसर बात किया करते थे कि करना चाहिए करना चाहिए लेकिन I guess वक्त जब चल रहा होता है तो इंसान को अंदाजा नहीं होता कि कितना आट सा गुजर गया है यह जब हमने पैट के सोचा के आखरी मतबा कब किया तु पता लगा कि नौ साल होगे इंसान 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 कि नौ साल होगे तो I guess you know at the end of the day God is the greatest planner so it was ordained to happen now and I'm glad that it happened and it was just wonderful that it was with him and with T-series and such a fine team of people with all the enthusiasm in the world. It's just wonderful. मैं खुद जब भी मैं काम करता हूँ तो जौन के साथ करता हूँ तो इनका भी यह हाले अपने फील्ड में तो अच्छा लगता है कि जब सब जौनी जो हमो इकठे हो जाते हैं यह जमी रुक जाए आसमा चुक जाए तेरा चेहरा जब नजर आहे तेरा चेहरा जब नजर आहे यह जमी रुक जाए आसमा चुक जाए तेरा चेहरा जब नजर आहे तेरा चेहरा जब नजर आहे 23rd 5 को हने पाली दादा साहे पार की इंटरनाशनल फिल्म फेस्टिवल अवार्ड की प्रेस कॉन्फरेंस में 23rd 5 को दादा साहे पार की इंटरनाशनल फिल्म फेस्टिवल अवार्ड सोने पाला है और बताया कि हमारे लिए बहुत ही प्रिविलेज की बात होती है दादा साहे पार की को लेकर इसके अलावा सभी ने यहाँ पर अपने अपने अग कमिंग प्रोजेक्स को भी शेयर क्या बहुत हमेशा सुना करता था मैं यह बहुत प्रिस्टीजिस काफी सम्मान वाली बात है कि ऐसा कुछ और इतनी बड़ी चीज हो रही है पहले फिल्म के बाद ही और बहुत खुशी हो रही है बहुत ही ज़ादा नर्वस हूँ क्योंकि दादा साहे पाल के इस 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 काइड कि दादा साहे पाल के लिए इंटरनाशनल फेस्टिविल यह एक बहुत ही एहम और अटूटनी अंग है क्योंकि दादा साहे पाल के जी ने कहीं ने कहीं एक मुहिम शुरू की थी और सिनमा की नीव डाली थी हूँ है हूँ हूँ है हूँ हम ना भान बंग पाल की थी और अलाउंड थी व्या को रहूं कुटनी है तर फेस्टिविल का पाल होना उत्स, थी और इसक्ताए मुम द्विलेश्य तो रह एसे लिए के लिए में हाँ हूँ आग। that I have been invited here and I am part of this particular festival because काफी सारे फेस्टिवल्स होते हैं, ये आवार्ड शोस होते हैं, I somehow don't feel completely connected with them, but this name itself is so big that you feel or you want to be connected. So I feel really grateful, thank you so much. तनिशा मुखर जी आज मुबई के जान्ता क्रूस में जेलव मल्टी डिजाइन स्टोर में निव कलेक्शन देखने को पहुचे, इस मौकी पर तनिशा बहुत स्टनिक लग रही थी, उन्होंने अपने ड्रेस को लेकर बाती की, साथी साथ उन्होंने निव कलेक्शन को लेकर बताया कि उन्हें क्या कुछ पसंद आया, उन्होंने कहां कि ज्वेलरी मुझे काफी पसंद है और मैं ज्वेलरी पहनना पसंद भी करती हूँ, तनिशा ने ट्रेंड्स के बारे में भी बाती की, साथ ही साथ उन्होंने अपने अग कमिंग प्रोजेक्स के बारे में भी बताया कि उनकी एक फिल्म आने पाली है जब उनसे बिग बॉस 13 के बारे में पूचा क्या तो उन्होंने कहा कि वो बिल्कुल भी फॉलो नहीं करते है मैं जबी भी जेलम स्टोर आती हूँ मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंके A. she's a friend of mine and B. क्योंके वो बहुत ही अच्छे collections रहते हैं इनके store में and वो बहुत personal interest लेती है कि floor पे क्या-क्या designs है क्या quality है क्या, you know, fabrics है so I really like it. I think it's a very fun store. It's a high quality store and इस दुकान में अगर आप आओगे ना तो हमेशा कुछ न कुछ मिल जाएगा जो आपको अच्छा लगेगा Actually, आज मैने एक designer पहना है जिसने ये जूलरी किया है and उसकी जूलरी के influences are tribal influences and they're very clearly evident in the jewelry she's created so मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा के तीन बहुत ही अलग accessory designers है यह and they're all using natural fabrics, natural stones जो इंडिया की खासियत है वो यूज कर रहे है I think India fashion is coming up and I'm really, really impressed and proud of the fact के हमारे designers, हमारे कारिगर, हमारे जो traditions है उनको मन में रखकर ये नए fashions बना रहे है so it's very cool सबकुछ हमेशा Big Boss में वापस आते है actually, honestly, मैं ये season ज्यादा follow नहीं कर रही हूँ लोग मुझे बहुत, मुझे से बहुत नाराज है क्योंके मैं ज्यादा follow नहीं कर रही हूँ मुझे रोज कुछ न कुछ Twitter पर दिखाई देता है कि तुम्हें पता नहीं तुम ये क्यों नहीं कर रही हूँ तुम वो क्यों नहीं कर रही है मुझे मालम नहीं मैं क्या करूँ so I feel a little guilty for not following but honestly, I cannot comment क्युके मुझे पता नहीं क्या हो रहा है and I feel it is irresponsible to comment on something when you don't know the facts so पहले अपना study करो and let me study big boss then I'll comment on it लाट में Fashion Week Summer Resort 2020 के लिए बतो शोस्टॉफर विकी कॉशल और जान्वी कपूर राम परुत्री लाट में Fashion Week Summer Resort 2020 के शिर्वात हो चुकी है और पेती शाम कैटिन रहसर के लिए fashion designer Soya Mishra ने अपनी कलेक्शन चोला लांच किया जो कंस्यूम बस को Exclusive Reliance Trains पर उपलबत होगा यहां Soya Mishra ने चोला कलेक्शन के लिए बतो शोस्टॉफर अभी निता विकी कॉशल और जान्वी कपूर राम पर उतरी और उनका लुक देखने लायक था यहां पर उन्होंने प्रेस कॉंफरेंस के तोरान Soya के चोला कलेक्शन के बारी भी पाती की You know, I'm such a big fan of his work and I've only seen most of his pieces in pictures and आज मुझे पहने का मौका मिला है and just to look at his embroidery and the kind of sequence and craftsmanship that's gone into this piece I think it's beautiful and I'm very happy to wear it and I'm very happy that Reliance Trends has brought together so many talented and fresh and new designers and showcased all of their wonderful works We have been trying to collaborate since a very long time and I'm very happy that I finally got to wear Kunal Rawal We've been really wanting to do this for the long time and this is my first time ever that I've walked a ramp forget Lakme Fashion Week but yeah, I'm very happy to be here and to represent Reliance Trends because like he said, it's the biggest destination for fashion in the country and I'm extremely happy to be representing this along with the beautiful Janvika Boriward Gossip मे फिलालिता ही का पर बलता है Film Industry के खट्टे मिटे खबरों के साथ अल्विता weten check का झा उबस्याउ का उल्विता उह झालका उल्हाइं लेगरों के तौा बल्हाएं रुंकन पर गा зайए करन ні